Hello friends, uh, how are you all? And uh, I'm just here to give you uh, an important update. Update. Uh, this is a big, very big news. And uh, जैसा कि अब तक आप शायद अब सबको पता चल चुका होगा, ये NEET PG के रिगार्डिंग है। और uh, हमारे देश में, भारतवर्ष में लगभग पैंतीस छत्तीस लाख बच्चे जो हैं NEET PG का एग्ज़ाम देने वाले थे, जो कि एम डी एम एस और डॉक्टर की बन करके सुपर एम बी बी एस के बाद सुपर स्पेशलिटी करने के लिए जो एग्ज़ाम होती है, उसका ये एक कंबाइंड एंट्रेंस एग्ज़ाम था, जिसके बाद सर्जरी, मेडिसिन, ऑर्थोपेडिक, गायनेकोलॉजी, ये सारी ब्रांचेस में एडमिशन होता है डॉक्टर्स का। तो ये जो एग्ज़ाम था एक बड़े लेवल पे इंडिया में ऑर्गेनाइज होता है हर साल। तो इस एग्ज़ाम का अभी अभी न्यूज़ आई है कि जैसा ट्रेंड चल रहा है, काफ़ी सारे पेपर्स लीक हो रहे हैं, तो फॉर अननोन रीजंस, अभी तक कारणों का एग्जैक्टली पता नहीं चला है, ये EXAM CANCELLED हो गया है। हालाँकि काफ़ी बच्चे जो हैं पूरे देश से जिनको सेंटर मिले थे स्टेट में या स्टेट के बाहर, वो अपने अपने सेंटर्स पे पहुँच चुके थे। कुछ अपने सिटी में जिनको सेंटर मिले थे वो अपने सिटी में थे, कुछ जिनको बाहर सेंटर मिले वो अपना इतना पैसा और कीमती समय बर्बाद करके अपना सेंटर पे गए हैं। और पता चलता है कि अचानक से आज कुछ घंटों पहले खबर आती है एग्ज़ाम के एक दिन पहले कि EXAM CANCELLED हो गया है। तो ये बहुत अच्छी बात नहीं है देश के लिए और देश के भविष्य के लिए कि लगातार पेपर्स लीक होते जा रहे हैं। यहीं अभी हाल ही में नीट का पेपर लीक हुआ, इसके बाद यूजीसी नेट का पेपर क्या पेपर कैंसिल हो गया। और आप देखिए NEET PG के सडनली एक दिन पहले सडनली ये लोग अपना पेपर कैंसिल कर दिए हैं। सो ज़रूर इस पे सिस्टम को, तंत्र को, सरकार को कुछ सॉलिड डिसीजंस लेने चाहिए ताकि बच्चों का समय और पैसा और मेहनत बर्बाद ना हो। जो लोग इतनी उम्मीद से, जिनके जिनके परिवार, लाखों परिवार, पैंतीस लाख बच्चे ने पैंतीस लाख परिवार जिनकी उम्मीदें जुड़ी हुई हैं उनके बच्चों से कि ये कुछ अच्छा करेंगे, एग्ज़ाम देंगे और आगे खुद के भविष्य के लिए, परिवार के भविष्य के लिए, देश के भविष्य के लिए कोई अच्छा काम करेंगे। तो ये चीज़ बहुत ही इररिस्पॉन्सिबल तरीके से हो रही है हमारे देश में, जो कि अच्छा नहीं है। तो let's see, अब भी आप इसको पॉजिटिव लीजिए, तैयारी कीजिए।